हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। हम लोग पार्ट सेवन कर लिए थे, ठीक है, पार्ट सेवन तक कर लिए थे और उसमें यहाँ तक यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी तक कर ली थी। इसके आगे करते हैं जल्दी से, ठीक। आइए विश्व सैन्य व्यय प्रवृत्ति हम लोग देखेंगे, यानी trends and world military expenditure. यहाँ पे आ, सेना में जो खर्चे होते हैं उसमें ग्लोबल लेवल पे किसका पार्टिसिपेशन सबसे ज़्यादा है वो सब यहाँ पे देखेंगे, ठीक। सेनाओं को लेकर खर्चा, हथियार की खरीद फरोख्त, इनके संबंध में जो भी रिपोर्ट बनती है ना वो सिप्री बनाती है, ठीक है। तो सिप्री इंपॉर्टेंट संस्था है, इसका नाम याद रखा करो, Stockholm International Peace Research Institute, ठीक है। आइए जल्दी से यहाँ पे देखिए, मिलिट्री में सबसे ज़्यादा खर्चा जो करने वाला देश है आपको हमें पता है हमेशा अमेरिका ही रहता है, ठीक है। अमेरिका फर्स्ट पोजीशन पे, चाइना सेकंड पोजीशन पे, और भारत को अलग से भी याद रखना है आपको, सेपरेट याद रखना है, थर्ड पोजीशन पे है, ठीक है। ये यहाँ पे सबसे ज़्यादा सेना पे जो खर्च करते हैं देश वो है, ठीक है। यहाँ पे लिस्ट पे भी आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा खर्चा कौन करता है सेना पे मिलिट्री एक्सपेंडिचर में, अमेरिका, ठीक है। सेकंड पे चाइना और थर्ड पे भारत, बस ये तीन याद रख लेना। और यहाँ पे पार्टिसिपेशन अगर आप देखेंगे तो अमेरिका में और इंडिया में बहुत डिफरेंस है, थर्टी नाइन परसेंट हिस्सेदारी है ग्लोबल लेवल पे, बहुत ह्यूज है, बहुत ही ह्यूज है, और इंडिया की सिर्फ थ्री पॉइंट सेवन, ठीक है। तो इंडिया को सेपरेटली याद रखना है, तीसरे पोजीशन पे है। ये उन्नीस का रिपोर्ट है और बीस बीस में भी यही सेम रैंकिंग है, ठीक है, वन टू थ्री। चलिए और आगे इसमें क्या है, पिछले साल की अपेक्षा इस साल कितना इंक्रीमेंट किया है भारत ने सैन्य व्यय पर, मिलिट्री एक्सपेंडिचर पर, two point one percent, super important point है, ठीक है, इसको मार्क कर लो। और G T G D P में भी परसेंटेज पूछता है भारत का, जैसे भारत अगर पूछ लेगा कि भारत अपनी जी डी पी का कितना परसेंट यहाँ पे सैन्य व्यय में खर्च करता है, तो वो टू पॉइंट नाइन परसेंट याद रखना, ठीक है, two point nine percent G D P का, ऑफ जी डी पी। आगे पॉइंट है, मैं यहाँ पे आपको मार्क करके बता दे रहा हूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी में भारत का सैन्य व्यय जो है वो जी डी पी का टू पॉइंट नाइन परसेंट है, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी सुपर इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे आइए, मृत्युदंड पर एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट, इंपॉर्टेंट संस्था है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एमनेस्टी इंटरनेशनल। इसका हेडक्वार्टर कई बार पूछा है, इसका हेडक्वार्टर आप लोग बताएंगे, हेडक्वार्टर लंदन में है, ठीक है, लंदन याद रखना, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये रिपोर्ट बताती है कि कहाँ पे कितने ज़्यादा मृत्युदंड की सज़ा मिली है, ठीक है। तो यहाँ पे दो फैक्ट याद रखना है, सबसे पहले तो मृत्युदंड कहाँ पे सबसे ज़्यादा एग्जीक्यूट हुए हैं, और दूसरा पॉइंट है सबसे ज़्यादा मृत्युदंड की सज़ा कहाँ मिली है। तो वो मिली है और एग्जीक्यूट होने में फ़र्क है। एग्जीक्यूट होना मतलब फांसी के तख्ते पर चढ़ गए, मर गए वो, और सज़ा मिलने का मतलब है कि अभी सज़ा मिली हुई है, वो अभी अभी उन, वो, वो एग्जीक्यूट नहीं हुई उनकी सज़ा, ठीक है, अभी तख्ते पर नहीं चढ़े, फांसी पर नहीं चढ़े हैं। यहाँ पे इस पॉइंट को मार्क कीजिए, दो हज़ार बीस में चार देश जो है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का, चाड ने मृत्युदंड को पूर्णतः समाप्त कर दिया, ठीक है। अगर पूछा जाए अभी एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट के अनुसार किस देश ने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया, चाड लगा देना, ठीक है, चाड भूलना मत, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नीचे आइए, इसके बाद आपको पढ़ना है, आपको पता है हमेशा की तरह चीन के जो डेटा हैं वो शामिल नहीं होते हैं, इसमें बताता ही नहीं है चीन, तो कहाँ से यहाँ पे डेटा शामिल करेगा। फिर भी ये रिपोर्ट मानती है कि चीन में सबसे ज़्यादा मृत्युदंड एग्जीक्यूट हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी उन्होंने, सर्वाधिक निष्पादित मृत्युदंडों की संख्या चीन में मानी जाती है, बट इसका कोई डेटा नहीं है, ठीक। अगर डेटा के अनुसार पूछे जिसका डेटा है और सबसे ज़्यादा मृत्युदंड मिला है वो ईरान कंट्री है, ठीक है, सुपर इंपॉर्टेंट पॉइंट।
अगर चीन ऑप्शन में नहीं रहेगा तो आपको ईरान मार देना है, ठीक है, बस पहले याद रखना है और बाकी इंडिया में देख लेना है। तो ये तो एग्जीक्यूशन वाले थे, यानी मृत्युदंड जहाँ मिल गया। ये ये जो आपको लिस्ट दिख रही है, टेबल दिख रही है, यहाँ यहाँ पे क्या है, मृत्युदंड की सज़ा सुनाने की दृष्टि से आपको यहाँ पे शीर्ष देश देखना है। तो यमन ऐसी कंट्री जहाँ पे सबसे ज़्यादा मृत्युदंड की सज़ा सुनाई गई, ठीक है, एग्जीक्यूट नहीं हुए अभी लेकिन सज़ा सुनाई गई, तो यमन याद रखना। और दूसरा ईरान याद रखना, ईरान में एग्जीक्यूट हो चुका है, यमन यमन में अभी एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। चलिए इंडिया में देखें, इंडिया में क्या पोजीशन है। इंडिया में ये डेटा आपको एग्जैक्ट फिगर याद रखना, सतहत्तर अगर पूछ लेगा तो। ट्वेंटी ट्वेंटी में भारत में सतहत्तर लोगों को मौत की सज़ा सुनाई गई, ठीक है, सुनाई गई है, ये एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, फांसी के तख्ते पे चढ़े नहीं है। फांसी के तख्ते पे कितने लोग चढ़े, चार दोषी। यहाँ पे लिखा है निर्भया कांड के जो चार दोषी थे उन्हीं को फांसी पर लटकाया गया। तो एग्जीक्यूशन की बात है तो चार हैं, और बाकी सज़ा सुनाने वालों की संख्या मृत्युदंड को जिनको सज़ा मिली है वो सतहत्तर है। चलिए आगे आइए, यहाँ पे वर्ल्ड प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक इंपॉर्टेंट है, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स हमेशा पूछता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये संस्था भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स इसके द्वारा लॉन्च होती है, प्रकाशित होती है, ठीक है, पब्लिश होती है। कभी कभी ऐसा भी पूछा गया कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा कौन सी आ, कौन सा इंडेक्स बनाया जाता है, फिर कौन सी रिपोर्ट जारी की जाती है, आपको चार ऑप्शन दिख जाएगा, पीस इंडेक्स दिख जाएगा, प्रेस इंडेक्स दिख जाएगा, ठीक है, तब आपको प्रेस इंडेक्स वहाँ पे मानना पड़ेगा, प्रेस फ्रीडम मानना पड़ेगा। प्रेस में सबसे अच्छी पोजीशन हमेशा नॉर्वे की रहती है, ठीक है, नॉर्वे को याद रखना। और भारत की पोजीशन जानना है, भारत 142 सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये हमेशा ही हमेशा पूछता रहता है, इसकी रैंक हमेशा 140, 141, 142 इसी के दायरे में घूमती रहती है, ठीक है, इंडिया की रैंकिंग इसी के दायरे में घूमती रहती है, ठीक है। तो अभी इसको हटा दें, अभी इस साल कितना है 122, ये 142 है, यहाँ पे लिखा है 2020 में भी भारत 142 पे था और 2021 में 142 पे है, ठीक है, याद रहेगा, 2020 और 2021 की सेम रैंकिंग है 142। चलिए आगे आइए, यहाँ पे ब्रिक्स देशों में देख लीजिए, प्रेस को लेके आप आइडिया आराम से लगा लेंगे कि चीन में प्रेस की क्या हालत है, ठीक है, वहाँ पे तो सीधा तोप से उड़ा देते हैं अगर गवर्नमेंट के खिलाफ आपने कुछ लिख दिया तो, आप लोग जानते ही हैं सब, इसीलिए इनका यहाँ पर रैंक सबसे बेकार है चीन का। प्रेस फ्रीडम के मामले में साउथ अफ्रीका की रैंक बहुत अच्छी है, ठीक है, बाकी आपने इंडेक्स देखे होंगे तो साउथ अफ्रीका की रैंकिंग बहुत अच्छी नहीं रही है, ठीक है, लेकिन प्रेस में अच्छी पोजीशन है, ठीक है, और भारत की तो 142 अभी आपने पढ़ाई। चलिए आगे आ जाइए, वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट सुपर सुपर इंपॉर्टेंट, ठीक है, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, इसको ट्रिपल जी आर बोलते हैं, ठीक है, triple G R, global gender gap report. और ये आर्थिक यहाँ पे डब्ल्यू ई एफ की ये बहुत मेन यानी मेजर मेजर रिपोर्ट है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। और इस रिपोर्ट में क्या दिखाया जाएगा कि कहाँ पे जेंडर गैप ज़्यादा है, कहाँ पे जेंडर गैप कम है, ठीक है, लैंगिक समानता कहाँ पे ज़्यादा कम है, ये सब यहाँ पे डेटा ये देंगे। महिला सशक्तिकरण पे निबंध बंद आएगा ना तो वहाँ पे ये सब पॉइंट डाले जाते हैं, ठीक है, तो मार्क्स अच्छा आ जाता है। और इंडिया की क्या हालत होगी हाँ जेंडर गैप में आप लोग जान ही रहे हैं, ठीक है, इसमें रैंकिंग बहुत अच्छी नहीं रहती है इंडिया की, बहुत बेकार रहती है। ये जिस बेसिस पर रिपोर्ट बनाई जाती है, यहाँ पे चार पॉइंट लिखे हैं, मैं थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूँ। यहाँ पे आर्थिक भागीदारी और अवसर, इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटी, यहाँ पे महिलाओं की स्थिति क्या है इस वाले पॉइंट में आप लोग जान रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छी नहीं है, इसलिए जेंडर गैप की रैंकिंग इंडिया के लिए डाउन हो जाएगी। इंडियंस में, इंडिया में इंडिया में लड़कियों को शिक्षा के लिए अलग ही टेम्परामेंट बना हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे भी यहाँ पे भी ये पॉइंट हमेशा डाउन रहता है, ठीक है, शिक्षा प्राप्ति बहुत अच्छी नहीं है महिलाओं की।
हेल्थ सर्वाइवल ये भी बहुत डाउन रहता है, ठीक है। राजनीतिक पार्टिसिपेशन ये भी आप देख ही रहे हैं, बहुत अच्छा नहीं है, तो लेकिन ये इंप्रूव हो रहा है, ठीक है, धीरे धीरे इंप्रूव हो रहा है। तो इंप्रूव होगा तो रैंक इंप्रूव हो जाएगी फर्दर। डब्ल्यू ई एफ ने तीन कंट्रियों को और शामिल किया है इसमें ट्रिपल जी आर रिपोर्ट में, अपनी ट्रिपल जी आर रिपोर्ट में किसको, अफगानिस्तान को, गुयाना को और नाइजर को। तो अफगानिस्तान की हालत तो यहाँ पे चौपट है, लैंगिक समानता वहाँ पे कितना है आप देख ही रहे हैं, सबसे बुरी स्थिति तो अफगानिस्तान में है। और अभी तालिबान ने तो पूरा चौपट ही कर दिया सब, जो जो महिलाएं काम भी करती थी सबको घर पे बैठा दिया, ठीक है। तो डब्ल्यू ई एफ ने इन तीनों को ऐड तो कर लिया, अफगानिस्तान को ऐड किया, लेकिन बदकिस्मती से इनकी रैंकिंग भी सबसे नीचे है, ठीक है। ये 156 सबसे लास्ट है, याद रखना। सबसे खराब प्रदर्शन करने वाली कंट्री कौन सी है, अफगानिस्तान, ये सबसे लास्ट है। किस रिपोर्ट में, ट्रिपल जी आर रिपोर्ट में, ठीक है। इसके बाद ये मैंने अफगानिस्तान को याद रखना, इसी साल ऐड हुआ, उसी साल सबसे लास्ट एंट्री है। चलिए फर्दर इंप्रूव हुआ। और सबसे बढ़िया प्रदर्शन इस रिपोर्ट में किसने किया, आइसलैंड, ठीक है। ये हमेशा यही बैठे रहते हैं, जो स्कैंडिनेवियन कंट्री हैं वही हमेशा यहाँ पे रिपोर्ट में इंडेक्स में हमेशा ऊपर रहती हैं। फिनलैंड के बारे में बताएंगे कौन से इंडेक्स में हमेशा टॉप रहता है, फिनलैंड के बारे में खुशहाली वाले इंडेक्स में रहता है, ठीक है। फिन, फिनलैंड से फन याद रखा करिए, वहाँ के लोग बड़ा फन करते हैं, फन से खुशहाली याद रखिए, ठीक। इसके बाद हम लोगों को भारत की स्थिति देखना है। तो भारत की स्थिति super important point, triple G R में लैंगिक समानता यहाँ पे सूचकांक में भारत की स्थिति 140, ठीक है, 140। गिरावट देख रहे हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी एट स्थानों की गिरावट, इसको सेपरेटली याद रखना है, 28 स्थानों की गिरावट। यही पूछ लेगा कि ट्रिपल जी आर रिपोर्ट में भारत कितने स्थान पीछे खिसक गया है, तो आपको 28 वहाँ पे दिखेगा ऑप्शंस में, और इसको मार्क करके चलना है, सुपर इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये स्थिति क्यों आई है, मतलब ये 28 स्थानों में गिरावट क्यों आई है, आपने इसके बेसिस आपने पिलर, पिलर आपने देखे थे यहाँ पे चार पिलर थे इस इंडेक्स बनाने के लिए। चौथा पिलर ये जो था राजनीतिक सशक्तिकरण, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, यहाँ पे देखिए। और यहाँ पे, यहाँ पे देखिए भारत में मंत्रिमंडल में महिला मंत्रियों की संख्या 2019 में कितनी थी, 23% और 2021 में 9.1% रह गई। तो आपका जो फोर्थ पिलर है, फोर्थ पिलर है ये तो सब बराबर कर दिया ना, तो इसी की वजह से रैंकिंग है 28 स्थान खिसकी है। तो 140 याद रखना, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी, ये 21 की है, ठीक है। और 2020 में क्या स्थिति थी, तो इसमें बीस, इसमें 28 घटा दीजिए, 28 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, 112, ठीक है, 112 पे था, उससे पहले 108 हुआ करती थी, ठीक है, उससे पहले 108 हुआ करती थी। धीरे धीरे हम लोग क्या डिग्रेड हो रहे हैं, इंप्रूव नहीं कर रहे हैं, डिग्रेड हो रहे हैं, और अब तो 140 हो गई है। तो जल्दी से यहाँ पर रिवाइज कर लीजिए। ट्रिपल जी आर रिपोर्ट जो है, triple G R report 2021, ये बनाता कौन है, आपको पता है डब्ल्यू ई एफ, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। अभी डब्ल्यू ई एफ ने तीन देशों को नया ऐड किया है, वो कौन कौन से हैं, पहला अफगानिस्तान है, दूसरा गुयाना है, ठीक है, और तीसरा कौन सा है, नाइजर, ठीक है। ये तीन याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और अफगानिस्तान इस लिस्ट में सबसे, सबसे बेकार प्रदर्शन किया है, ठीक है। यहाँ पे ट्रिपल जी आर जो है अफगानिस्तान की, ट्रिपल जी आर इंडेक्स, ठीक है, ये सबसे डाउन है, सबसे लास्ट है अफगानिस्तान। हम लोगों ने पहली पोजीशन पे किसको पढ़ा, आइसलैंड को, ठीक है, पहली पोजीशन पे आइसलैंड को पढ़ा। इंडिया की पोजीशन कितनी है, इंडिया की पोजीशन वन फोर्टी, वन फोर्टी, ठीक है। इससे पहले 2020 में कितनी थी, 28 घटा दीजिए, ठीक है, तो वन एक सौ बारह, एक सौ बारह थी। डाउनग्रेड कितना हुआ, 28 नंबर का, 28 रैंक नीचे खिसक गई, ठीक। ये जो आपको मैंने यहाँ पे नीचे पॉइंट दिखाया था महिलाओं का पार्टिसिपेशन, तो ये 2021 में कितना था, 2019 में सॉरी 23.1%, और इस बार कितना है 2021 में 9.1%। सुपर इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, सुपर इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करके चलिए, ये वाला याद रखना है, ठीक है।
अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक यानी इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, ठीक है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आप लोग समझते हैं, आईपी समझते हैं ना, आईपी ये सब होता है, ठीक है। पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, डिजाइन अधिकार, यानी जो भी आपकी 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 खोज है, जो आपका इन्वेंशन है, उसको सुरक्षित करने का जो तरीका होता है ना, वो इनके माध्यम से होता है, पेटेंट के माध्यम से, कॉपीराइट से, ट्रेडमार्क से, ठीक है। आपकी खोज, आपका इन्वेंशन, इसी चीज़ को तो बोलते हैं ना इंटेलेक्चुअल, ठीक है। तो वही आपकी प्रॉपर्टी है, माइंड से बड़ी प्रॉपर्टी थोड़ी ना कुछ होती है। जैसे आपके अगर कोई रिलेशन में या फिर कोई आपके दोस्त वगैरह पीएचडी वगैरह कर रहे होंगे तो उनको उनको क्या है, उनको पेटेंट पब्लिश कराने होते हैं, मतलब रिसर्च पेपर पब्लिश कराने होते हैं, और वो रिसर्च पेपर उन्हीं उन्हीं का रिसर्च होता है, सिर्फ उन्हीं का रिसर्च होता है। तो इन सब पे कभी बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है, अभी समय नहीं है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट में भारत का स्थान चालीसवां है, ठीक ठाक है। बुद्धि में कमी नहीं है इंडियंस में, है ना, विवेक में, बुद्धि में, इंटेलेक्चुअल में तो राज कर रहे हैं। ये इंडेक्स कौन सा संस्था रिलीज करती है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, इसलिए हमने ऊपर मार्क नहीं किया। आप तो बस ये देख लीजिए कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में सबसे बढ़िया पोजीशन किसकी है, यूएसए की, ठीक है, यूएसए ही रहते हैं, पहली पहला स्थान इनका है, दूसरा स्थान यूके का है, ठीक, बस दो रख लीजिए याद। और सबसे अंत में Venezuela, super important point, Venezuela लगेगा नहीं, ऑप्शन में आएगा तो वेनेजुएला नहीं लगेगा अंत में। पाकिस्तान आप मार देंगे, आप नाइजीरिया भी मार सकते हैं, ठीक है, आप अल्जीरिया भी मार सकते हैं, लेकिन वेनेजुएला नहीं मारेंगे, क्योंकि ये क्या है, ये साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट की ये कंट्री है, तो नहीं लगता है ना कि वहाँ का इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट प्रॉपर्टी जो है वो बहुत डाउनग्रेड होगा। इस रिपोर्ट से मैं ये शो नहीं कर रहा हूँ कि मतलब कहाँ के लोग कितने बुद्धिमान हैं, मतलब वो भी एक फैक्टर तो है ही, बुद्धिमान रहेंगे तभी तो पेटेंट पब्लिश कराएंगे। ये इंडेक्स एक चीज़ और यहाँ पे शो कराती है कि आपके देश में आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, यानी यदि कोई पेटेंट पब्लिश करा रहा है तो वो प्रोटेक्ट रह भी पाते हैं कि नहीं रह पाते हैं, कोई प्रोटेक्ट कराने के लिए कोई मशीनरी है भी आपके पास कि नहीं है, ये भी ये भी ये रिपोर्ट शो कराती है, ठीक है, यानी बताती है। साधारण भाषा में ये समझ लीजिए कि व्यवस्था कैसी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को लेकर वहाँ पे व्यवस्थाएं कैसी हैं, ठीक है। तो ये दो कंट्री याद रखेंगे टॉप की, यूएसए और यूनाइटेड किंगडम। सबसे पीछे की कंट्री जो है वो वेनेजुएला है, ठीक है, लास्ट, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए अब यहाँ पे क्या बचा है, यहाँ पे इंडिया की पोजीशन तो हम लोग को देखना है ना, इंडिया, अच्छा इंडिया की पोजीशन हम लोगों ने फोर्टी देख ली, तो इंडिया में इंटेलेक्चुअल तो बहुत हैं, लेकिन यहाँ पे भी इंफ्रा बहुत अच्छा नहीं है, ठीक है। तो कौन कितना टैलेंट है, कौन कितना बुद्धिमान है, इसके लिए हम लोग अलग रिपोर्ट पढ़ेंगे, ठीक है, वर्ल्ड टैलेंट रिपोर्ट, उसमें उसमें भारत की रैंक देखेंगे, ठीक। तो यहाँ पे तो फोर्टी याद रखना, क्योंकि फिफ्टी थ्री यहाँ पे इकोनॉमी में मेजर किया जा रहा है, तो रैंक दिखने में अच्छी लग रही है फोर्टी, लेकिन ये भी तो देखना है कि फिफ्टी थ्री में ही है, तो फिफ्टी थ्री में तो एक हिसाब से फिर सबसे पीछे ही है। चलिए आगे करते हैं। Very very important world happiness report, अभी आपसे डिस्कस किया था कि प्रसन्नता में, खुशहाली में सबसे अच्छा कौन रहता है, फिनलैंड, ठीक है, फिन से फन याद रखिए, फिनलैंड, फिनलैंड हमेशा इस रिपोर्ट में टॉप रहता है। और इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है ये भी कई बार पूछा है, ये आपको इस संस्था का याद, या, नाम याद रखना है, ठीक है, U N S D S N यानी United Nations Sustainable Development Solution Network, Hindi में यहाँ लिखा है संयुक्त राष्ट्र पोषणीय विकास समाधान नेटवर्क। आइए फिर जल्दी से देखते हैं कौन सबसे प्रसन्न है, कौन सबसे हैप्पी है। अभी पिलर से याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि छः को छः हम लोग याद कैसे रख पाएंगे, नहीं रख पाएंगे, लेकिन हम लोग एक बार रीड जरूर, आप लोग एक रीड जरूर कर लिया कीजिए, क्योंकि आप पढ़ेंगे ना तो आप खुद लिंक कर जाएंगे कि ये सब चीज़ें इनडायरेक्टली और डायरेक्टली हैप्पीनेस से ही जुड़ी हैं। प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, जेब में पैसा रहेगा तो खुश रहेगा कि नहीं रहेगा इंसान।
आप उदार हैं तो अलग आपका टेम्परामेंट होता है, आप गुस्से वाले हैं तो अलग टेम्परामेंट होता है, ठीक है। तो उदार व्यक्ति ज़्यादा खुश होता है, मतलब एक छोटा सा सेंस, छोटी सी लिंक यहाँ से आप कनेक्ट कर सकते हो चीज़ों को। परसेप्शन ऑफ करप्शन, प्रशासन में करप्शन नहीं रहेगा, पड़ोसी करप्ट नहीं होगा तो ऑब्वियसली आप हैप्पी रहेंगे, आपके काम ईजीली हो जाएंगे, आपको दर दर विभाग भागना नहीं पड़ेगा, तो परेशान नहीं होना पड़ेगा, तो हैप्पीनेस अपने आप आ जाएगी। दूसरा है हेल्दी लाइफ एक्सपेक्टेंसी, तो इससे बड़ी तो कुछ चीज़ होती नहीं है, है ना, स्वास्थ्य से। स्वास्थ्य अच्छा तो मन अच्छा, और मन अच्छा तो, तो फिर दुनिया आपकी है फिर। और आपको चॉइसेस बहुत हैं लाइफ में, विकल्प बहुत हैं, चॉइस बहुत हैं, आप कुछ भी पिक कर सकते हो, आपका जो मन कर रहा है वो कर सकते हो। और यहाँ पे क्या है, सामाजिक अवलंबन यानी सोशल सपोर्ट। पड़ोसी अच्छे हैं तो आप अच्छे हैं, पड़ोसी अच्छे हैं, चोर उचक्के नहीं हैं, डाकू डकैती नहीं करेंगे तो आप डर की भावना से नहीं जिएंगे, आप अपने घर पर सुरक्षित फील करेंगे तो आप खुश रहेंगे, ठीक है। ये सब ये इनके पिलर्स थे, ये पूछने नहीं वाला है, बस बस ऐसे ही डिस्कस कर लिया। तो आप इस रिपोर्ट के बारे में जानते हैं, फिनलैंड हमेशा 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 टॉप पर रहता है, ठीक है। चलिए, सबसे बेकार कौन है, सबसे अनहैप्पी कौन है, अफगानिस्तान, ठीक, यानी ये सबसे दुखी है। अफगानिस्तान विश्व का सबसे दुखी देश है, ठीक। दो फैक्ट हम लोगों ने सीख लिया, सबसे प्रसन्न कौन है, फिनलैंड, और सबसे दुखी कौन है, अफगानिस्तान, ठीक। और इंडिया की पोजीशन 138, 139, 140 इसी के इर्द गिर्द में घूमती रहती है। कहाँ पे है, यहाँ पे इस तरफ लिखा हुआ, अच्छा इसी तरफ है, लिस्ट में, लिस्ट में है। यहाँ भारत की पोजीशन देखिए कितना है, 139, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। 140 किसमें पढ़े हैं, 140 जल्दी से बताइए, पिछली रिपोर्ट में पढ़े थे, पिछले इंडेक्स में पढ़े, 140 जेंडर गैप में था, ठीक है, ट्रिपल जी आर जो हम लोग इंडेक्स पढ़े थे, ट्रिपल जी आर. चलिए आगे कीजिए, इस तरफ आ जाइए। अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियाँ, देखो ये भी वेपन से रिलेटेड है, ठीक है, हथियारों से रिलेटेड है, तो कौन है इसको रिलीज करता होगा रिपोर्ट। हम लोगों ने पहले भी एक रिपोर्ट डिस्कस की थी, सिपरी, ठीक है, सिपरी ये रिपोर्ट जारी करती है। और उस रिपोर्ट में हम लोगों ने क्या देखा था, मिलिट्री पे खर्च करने वाले देश कौन कौन से हैं, सबसे ज़्यादा कौन है, सबसे कम कौन है, ठीक है। तो वहाँ पे इंडिया की पोजीशन हम लोगों ने तीसरे नंबर की पढ़ी थी, जो सेना पे खर्च करती है। इस रिपोर्ट में हम लोग ये पढ़ेंगे कि कौन देश किस देश को हथियार सबसे ज़्यादा बेच रहा है, ठीक है, कौन सबसे ज़्यादा खरीद रहा है, किस देश से खरीद रहा है, ये सब चीज़ें इसमें देखेंगे। तो trends and international arms transfer, ठीक है, सिपरी याद रखना है, सिपरी के द्वारा जारी की जाती है। ये पॉइंट जो मार्क कर रहा हूँ ये सुपर इंपॉर्टेंट है, 2011 से 15 और फिर 16 से 20, तो आप ये समझ सकते हैं कि 2011 से ये 2020 तक का डेटा बता रहे हैं, ठीक है। 2011 से 2020 के बीच में भारत में आयात, आयात जो है यानी इम्पोर्ट, इम्पोर्ट में 33% की कमी आई है, तो ये तो अच्छी बात है, ये, ये अच्छा पॉइंट है। अच्छा का मतलब यहाँ पॉजिटिव पॉइंट है। हम आयात क्यों करें, अगर हमें हथियार चाहिए तो हम खुद बनाएं, वो ज़्यादा बेटर है, ठीक है, पर हम एक्सपोर्ट करें, लेकिन इसके लिए भी तमाम संधियाँ बनी हैं, ट्रीटी बनी है, रोकने के लिए भी बनी है ट्रीटी, वो हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक। अभी सभी देश हथियार बनाने लग जाएंगे तो फिर छोटे छोटे बच्चे भी अपने जेबा में बंदूक लेके चलेंगे, है ना। चलिए देखते हैं सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन रहा है, सबसे ज़्यादा हथियार किसने एक्सपोर्ट किए हैं, अमेरिका, ठीक है, अमेरिका, रूस, फ्रांस, ये तीन आपको सीक्वेंस में याद रखना है, ठीक है, सीक्वेंस में याद रखना है। अमेरिका यानी यूएसए में यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, रसिया लिख दे रहा हूँ और फिर फ्रांस लिख दे रहा हूँ। ये एक्सपोर्टर है, ठीक है, जिसने सबसे ज़्यादा हथियार बेचे हैं दूसरे देशों को। यदि अमेरिका का पार्टिसिपेशन देखेंगे तो 37%, बहुत ज़्यादा ह्यूज है, बहुत ज़्यादा ह्यूज है।
और मिलिट्री एक्सपेंडिचर में यूएसए का खर्चा देखा था, पूरी दुनिया जितना करती है अकेला थर्टी नाइन परसेंट यूएसए कर देते हैं मिलिट्री एक्सपेंडिचर पर। तो ये एक्सपेंडिचर कर कैसे पा रहे हैं? यहाँ से पैसा कमाते हैं तभी तो यहाँ पे कर पाते हैं। हथियार बेच के पैसा कमाओ और यहाँ पे अपनी सेना को मजबूत बनाओ। और इंडिया, इंडिया का पार्टिसिपेशन मिलिट्री एक्सपेंडिचर में कितना पड़े थे? सिर्फ थ्री पॉइंट सेवन, है ना। तो कितना, कितना माइन्यूट है। चलिए अभी हम लोगों ने बेचने वालों का तो नाम पढ़ लिया कि सबसे ज़्यादा इन लोगों ने बेचे हैं। सबसे ज़्यादा खरीदने वाले लोग कौन है, यानी इंपोर्ट करने वाले लोग कौन है, आयात करने वाले। तो सबसे ज़्यादा आयात जो किया, यानी सबसे ज़्यादा जो जिसने सबसे खरीदे, सबसे ज़्यादा जो खरीदे वो है सऊदी अरब, उसके बाद है Bharat. Super important point, super important point. हथियारों का सबसे बड़ा आयातक कौन है? सऊदी अरेबिया। दूसरे नंबर पर इंडिया, ठीक। तो ये सब कहाँ से खरीद रहे होंगे? जो एक्सपोर्टर है वहीं से तो खरीद रहे होंगे। इनको अमेरिका दे रहा होगा, रसिया दे रहा होगा, भारत को भी अमेरिका दे रहा होगा, रसिया दे रहा होगा, है ना। चलिए, और यहाँ पे क्या है, आपको भारत के बारे में पता चल गया कि ये दूसरा सबसे बड़ा आयातक है। पहला आपने देख ही लिया सऊदी अरब है, ठीक। यानी इंडिया जो है वो बहुत सारे हथियार खरीदता है, ठीक है। तो हम लोगों ने खरीदे कहाँ है सबसे ज़्यादा? हम लोगों ने रूस से खरीदे हैं, ठीक है। रूस हमारे लिए सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। यहाँ पे लिखा है रूस दो हज़ार एक, दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार बीस तक दोनों अवधियों में भारत का सबसे बड़ा हथियार आपूर्तिकर्ता देश है। इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रहेगा। भारत ने सबसे ज़्यादा कहाँ से हथियार खरीदे? रूस, आपको याद रखना है, अमेरिका नहीं लगाना है। यानी इंडिया में हथियार आ ज़्यादा रहे हैं और एक्सपोर्ट बहुत कम हो रहा है, ठीक है। इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है, एक्सपोर्ट बहुत कम है। अब जो इंपोर्ट करेंगे थोड़ा बहुत बेच देंगे दूसरे देशों को, तो थोड़ा बहुत हम लोग बेचते भी हैं, मतलब निर्यात भी कर देते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं, तो बहुत कम ही हिस्सा होगा ना इसका। बाकी तो हमें ज़रूरत है, हमें खुद हमारी सेना को चाहिए। निर्यात में भारत का हिस्सा सिर्फ पॉइंट टू प्रतिशत है, ठीक है, सिर्फ जीरो पॉइंट टू परसेंट है। यानी थोड़ा बहुत हम लोग बेच भी लेते हैं। और ये बेचते किसको हैं? ये थोड़ा बहुत म्यांमार को बेच लेते हैं, थोड़ा बहुत श्रीलंका को बेच देते हैं, थोड़ा बहुत मॉरिशस को बेच देते हैं, ठीक। अब इन्हीं देशों को तो बेच पाएंगे हम लोग, रसिया और यूएसए को थोड़ी ना बेचेंगे, उन्हीं से तो हम लोग खरीद रहे हैं, उनको क्या बेचेंगे, ठीक है। समझ में आया? चलिए यहाँ पे आगे देखिए, टेबल में जल्दी से रिवाइज कर लीजिए। सबसे बड़ा निर्यातक यानी एक्सपोर्टर जो जिसने सबसे ज़्यादा बेचे हैं दूसरे देशों को, यूएसए ने बेचे हैं, दूसरे नंबर पर रसिया से, रसिया ने बेचे हैं, ठीक है, रसिया से सबसे ज़्यादा हम लोगों ने खरीदे हैं, ठीक। तो ये तो एक्सपोर्टर की लिस्ट हो गई। अगर इंपोर्टर पूछे जिसने सबसे ज़्यादा खरीदे हैं दूसरे देश से, यानी इंपोर्ट हुआ है जहाँ पे सबसे ज़्यादा, तो सबसे पहले सऊदी अरेबिया है, ये पहली पोजीशन है। सबसे बड़ा इंपोर्टर जो है सेकंड नंबर पर वो भारत है। और भारत ने सबसे ज़्यादा इंपोर्ट कहाँ से किए हैं? रसिया से किए हैं, ठीक। तो ठीक है, रसिया से हम लोग इंपोर्ट कर लिए और थोड़ा बहुत जो एक्स्ट्रा रहेगा वो हम लोग एक्सपोर्ट कर देंगे म्यांमार को, श्रीलंका को और मॉरिशस को, ठीक। इन तीनों को बेच के हम लोग पॉइंट जीरो टू परसेंट हिस्सा यहाँ पे एक्सपोर्ट में दर्ज करा लेते हैं, ठीक। और चीन के बारे में देखिए, दबा के बेचता भी है, दबा के खरीदता भी है, पाँचवीं रैंक है दोनों में, एक्सपोर्टर में और इम्पोर्टर में भी। चलिए बहुत हो गया, इस पर जल्दी से पीछे कोविड नाइन्टीन यहाँ पे परफॉर्मेंस इंडेक्स देख लो। इस इंडेक्स में ये बताया गया कि सबसे बढ़िया, जो, जो मैनेजमेंट को लेके, कोविड नाइन्टीन के मैनेजमेंट को लेके जिसने काम किया उसका यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखाया है, ठीक है, उसी हिसाब से यहाँ पे रैंक बना दी है। देखो ये नई रिपोर्ट है, नई चीज़ है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि ये शायद इंस्टीट्यूट भी पूछ ले, इंस्टीट्यूट पूछ ले कि ये लोग इंस्टीट्यूट जो है इसने इस इंडेक्स को बनाया है, ठीक है। और इस लिस्ट में क्या दिखाया गया है, जिसका मैनेजमेंट कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग अच्छा रहा है वो यहाँ पे लिस्ट में नीचे दिख रहा है, ठीक है। तो भूटान का सबसे अच्छा यहाँ पे मैनेजमेंट रहा है कोविड नाइन्टीन को लेकर, तो रैंक फर्स्ट है।
अब कितने ही लोग हैं यार भूटान में, कम लोग रहेंगे तो मैनेजमेंट ईजिली हो जाता है। पॉपुलेशन तो हर चीज़ की जड़ है, हर समस्या की जड़ है। पॉपुलेशन भर के रहेगी तो दुनिया भर की समस्याएँ उस देश में रहेंगी। आप किसी भी समस्या को उठा लीजिए, पॉपुलेशन पॉपुलेशन एक एक समस्या, एक फैक्टर जरूर रहता है। सिंपल सी बात है, किसी कपल के चार बच्चे हैं, किसी कपल के दो बच्चे हैं, तो दो बच्चों वाला जो कपल है वो ईजिली मैनेज कर ले जाएगा ना दो को। चार बच्चों के कपल में उनको थोड़ा बहुत समस्या हो सकता है। चलिए ये जनरल बात थी एक। तो यहाँ पे याद रखना है भूटान याद रखना, सबसे अच्छा मैनेजमेंट कोविड नाइन्टीन को लेकर भूटान करा है, दूसरे नंबर पर न्यूजीलैंड करा है, ठीक। और यहाँ पे आप लिस्ट में नाम देख रहे हैं, यहाँ पे कोई बड़ी कंट्री का नाम नहीं है। क्यों? बड़ी कंट्री में भर की पॉपुलेशन है, यहाँ पे सब छोटी छोटी कंट्री है, जहाँ पे यहाँ पे चुन्नू भर की पॉपुलेशन है, like Taiwan, Thailand, Cyprus. Cyprus कहाँ पे है, कौन से कौन से सी में? मेडिटेरियन सी में, ठीक है, भूमध्य सागर में है। आप इटली के नीचे देखेंगे सागर में, या फिर टर्की के ईस्ट साइड में देखेंगे तो आपको सागर में दिख जाएगा ये साइप्रस, ठीक। चलिए भारत की स्थिति आप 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 सेंस लगा सकते हैं कि कैसी स्थिति होगी, भारत की रैंकिंग कैसी होगी, बहुत पीछे होगी, ठीक है। भूटान का अपना देख आ, या दक्षिण एशिया में देख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। भूटान में देखा आपने पहली रैंक है, श्रीलंका ग्यारह, नेपाल, ये सब इन सब का याद नहीं रखना है, बस ऐसे ही दिखा रहा हूँ। पाकिस्तान का इवन हमसे अच्छा है, ठीक है। भारत का कितना है, एटी सेवन। अब यहाँ पे ये मत कहना कि बांग्लादेश की पॉपुलेशन तो बहुत कम है फिर भी हमारी रैंक, हाँ, हमसे रैंक बहुत बेकार है इसकी। मतलब मैं एक जनरल एग्जांपल बताया था कि पॉपुलेशन भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, ठीक है, काफ़ी चीज़ें बिगाड़ने के लिए, ठीक है। तो इंडिया की रैंक एट्टी सेवन है। रैंक बहुत इंपॉर्टेंट इस इंडेक्स में हो सकती है क्योंकि नया इंडेक्स है, थोड़ी पॉसिबिलिटी है, तो ध्यान रखना, ठीक है, एट्टी सेवन। आइए ये हो गया। चलिए अगला यहाँ पे इंडेक्स देखना हम लोगों को, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए देखिए अफगानिस्तान का डेटा नहीं था, ठीक है, कोविड नाइन्टीन को लेकर अफगानिस्तान का डेटा था ही नहीं, वहाँ पे कितने पॉजिटिव थे, कितने लोग मरे हैं, कुछ भी नहीं पता अफगानिस्तान के बारे में, ठीक है। मालदीव ने तो डेटा दिया था फिर भी शामिल नहीं किया गया, पता नहीं किस लिए, हमें नहीं आइडिया इसका, ठीक है। आप लोग आप, आपको भी देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कौन से आना वाला है। चलिए और इसमें नहीं इंपॉर्टेंट है। नीचे देखिए फ्री इकोनॉमी देख लेते हैं हम लोग। फ्री इकोनॉमी सबसे बढ़िया किस देश की? आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक का मतलब यही हुआ ना कि किसकी इकोनॉमी ओपन है, ओपन इकोनॉमी है। रूल्स ऑफ लॉ जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रिंजेंट नहीं है, स्ट्रिक्ट नहीं, लाल फीताशाही बहुत ज़्यादा नहीं है, यानी रे, रेड टेप इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है। रेगुलेटरी मशीनरी वगैरह कैसी है, ये सब चीज़ें इसमें देखी जाएंगी, ठीक है। तो आर्थिक स्वतंत्रता हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पे सबसे अच्छा किसका है बस वही देख लेते हैं। यहाँ पे इंस्टीट्यूट, यहाँ पे इंस्टीट्यूट, हाँ हेरिटेज फाउंडेशन, ये याद रखना, पूछा है एक बार पूछा है, हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा कौन सी रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक, ठीक, या फिर उल्टा पूछ लेगा। चलिए यहाँ पे देखते हैं सबसे अच्छी फ्री इकोनॉमी कौन सी है। चलिए यहाँ पे देखते हैं सबसे फ्री इकोनॉमी वाला कंट्री कौन सा है। यहाँ पे आपको सिंगापुर को पकड़ना है, सिंगापुर सबसे स्वतंत्र अर्थव्यवस्था है, ठीक है, तो सिंगापुर की पहली पोजीशन है। एक क्वेश्चन पूछने के चांस यहाँ से बन रहे हैं। आप ये पांच देश देख रहे हैं, Singapore, New Zealand, Australia, Switzerland and Ireland, इनको इकोनॉमिकली फ्री कंट्री बोला जा रहा है, ठीक है। अगर ये ऐसा क्वेश्चन बना दे, चार ऑप्शन डाल दे और पूछ लेगा कि इसमें से कौन सा देश इकोनॉमिकली फ्री नहीं है इस इंडेक्स के हिसाब से, तब दिक्कत हो सकती है, ठीक है। और ऑप्शंस में कोई भी नॉर्डिक कंट्री का ऑप्शन दे दिया, जैसे नॉर्वे, स्वीडन वगैरह दे दिया, तो वो पक्का लगेगा कि ये भी इकोनॉमी इकोनॉमिकली फ्री होगा, तो आप उसको भी नहीं रिजेक्ट करेंगे। तो आपको इनको पांचों को फोकस करना है, ठीक है। दुनिया में पांच ही देश ऐसे हैं जो इकोनॉमिकली फ्री हैं, ठीक है, सिंगापुर, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड, आयरलैंड। पॉज करके रट लेना, कोई कोड बना लेना, ठीक है। और इंडिया को किस कैटेगरी में डाला गया? मोस्टली अनफ्री कंट्रीज़ में डाला गया। चीन को भी मोस्टली अनफ्री, गैर स्वतंत्र की श्रेणी में डाला गया, ठीक है। भारत को, ब्राज़ील को, अर्जेंटीना को।
तो यहाँ पे भी ये क्वेश्चन कोर्ट में पूछ सकता है या फिर ऐसे पूछ लेगा कि निम्नलिखित में से कौन से देश, कौन सा देश गैर स्वतंत्र श्रेणी में नहीं आता या फिर कौन सा देश गैर गैर स्वतंत्र श्रेणी में आता है, ऐसा कुछ भी बना के दे देगा, तो आपको याद रखना है, ठीक है। ची, ची, यहाँ पे चाइना, भारत, ब्राज़ील, इसको याद रखो, नहीं रखो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे भी याद नहीं रहेगा, भूल जाएगा अर्जेंटीना। चीन भारत को याद रखो, ऑप्शन में यही बैठा लेगा, ब्राज़ील तक याद रखो, तीन याद रखो। यहाँ पे मोस्टली अनफ्री का मतलब ये नहीं है कि आप इसको ऐसे मत समझना कि ये विश्व का सबसे कम आर्थिक स्वतंत्र देश है ये सब, ठीक है। ये कैटेगरी है, बस इस कैटेगरी में डाले गए हैं। वो फैक्ट हम लोग आगे देखते हैं। विश्व की सबसे स्वतंत्र अर्थव्यवस्था घोषित किया है सिंगापुर को, ये आपने सीख लिया। उत्तर कोरिया यहाँ पे क्या है, विश्व का सबसे कम स्वतंत्र देश है, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। उत्तर कोरिया, उत्तर कोरिया मोस्ट अनफ्री कंट्री है। बाकी चाइना, ब्राज़ील और इंडिया उन कैटेगरी में डाला गया है, ठीक, उनका भी स्थान नहीं लगा है, पीछे नहीं है वो। ऐसा हुआ ना कि अनफ्री, अनफ्री की एक लिस्ट होगी, ठीक है, अनफ्री की एक लिस्ट होगी, सबसे नीचे जो है वो उत्तर कोरिया है, यहाँ पे कहीं इंडिया, चाइना, ब्राज़ील वगैरह होंगे, ठीक है। तो इसमें रैंक पूछने के चांस कम है, यहाँ पे कैटेगरी हो सकता है पूछ ले, कैटेगरी इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने क्वेश्चन आपको फॉर्मुलेट करके बताया है, पॉसिबिलिटी उस तरीके का क्वेश्चन पूछने का है। फिर भी एक बार देख लीजिए, पता चले फिर नहीं तो आ गया क्वेश्चन तो फिर हमें उल्टा सीधा बोलें फिर। चलिए जल्दी से लिस्ट में रिवाइज कर लीजिए। मोस्ट फ्री कंट्री कौन है इकोनॉमिकली? सिंगापुर आपने देखा, ठीक है। दूसरा न्यूजीलैंड, पहले याद रख लें यार, यही होता है, दूसरे तक याद रहेगा नहीं रहेगा भगवान जाना, क्योंकि इतने सारे इंडेक्स हम लोग पढ़ लेते हैं कि सब घोंच पहुँच हो जाता है। चलिए बस बहुत है इसमें, यहाँ पे और कुछ तो नहीं इंपॉर्टेंट, ठीक, ये हो गया। इसमें इसको देखिए, भारत एशिया संरक्षित क्षेत्र भागीदारी का सह अध्यक्ष, न्यूज में इसलिए था, ये क्या है जल्दी से देख लीजिए। देखिए यहाँ पे एक शब्द आपको दिख रहा होगा, Sendai charter. Sendai charter simple inverted comma में लिख के दे देगा, इस किससे संबंधित है। जैसे सेंडाई फ्रेमवर्क आप लोग जानते हैं, सेंडाई फ्रेमवर्क किससे रिलेटेड जल्दी से बताइए, डीआरआर से, ठीक है। डीआरआर यानी डिजास्टर रिस्क रिडक्शन, ठीक। तो ये, ये होता है सेंडाई फ्रेमवर्क और ये सेंडाई चार्टर है। सेंडाई चार्टर अगर पूछे तो किससे बता देना, एशिया के संरक्षित क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। न्यूज में इसलिए था क्योंकि ये जो पार्टनरशिप है भारत इसका को चेयर बना है, ठीक है, को चेयरमैन बना है, तो बस यही न्यूज़ में था, इसी को याद रखना और इसमें इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, ठीक। चलिए आइए म्यांमार में तख्ता पलट जल्दी से देख लेते हैं। तख्ता पलट का मतलब आप लोग समझते होंगे, जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है उसको हटा के यहाँ पे सेना, सेना, सेना के अधिकार क्षेत्र में सब कुछ हो जाना, ठीक है। तो 2020 में चुनाव हुए थे म्यांमार में, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक जो पीएम बनी थी वो आंग सान सू बनी थी, ठीक है। तो इनके चुनाव को वहाँ की सेना ने, वहाँ की सेना ने भ्रष्टाचार का आरोप लगा दिया कि वोटिंग वोटिंग जो है वो गड़बड़ तरीके से हुई है, ठीक है, और राजनीतिक सत्ता अपने हाथ में ले ली, ठीक है। तो यही तख्ता पलट हो गया। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है टाट माधाव। टाट माधाव सिंपल से पूछ लेगा कि हाल ही में चर्चा, चर्चा में रहा शब्द टाट माधाव क्या है, तो आपको मिल जाएगा म्यांमार की सेना, ठीक है। और इसके ऑप्शन बड़े अच्छे अच्छे बनाएगा पीसीएस, ठीक। तो टाट माधाव याद रखना। चलिए आगे देखिए, ठीक है, इसमें कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है, बेकार है। चलिए आगे आइए, भ्रष्टाचार बोध सूचकांक सुपर इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसको सीपीआई बोलते हैं, सीपीआई करप्शन परसेप्शन इंडेक्स यानी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक। इंस्टीट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल हेडक्वार्टर जल्दी से बताएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बर्लिन में है, ठीक है, बर्लिन में, बर्लिन कहाँ पे, जर्मनी में, ठीक। हम लोगों ने पिछले टॉपिक पे एक संस्था का नाम और पढ़ा था, एमनेस्टी इंटरनेशनल, ठीक है। एमनेस्टी इंटरनेशनल कहाँ पे हेडक्वार्टर हम लोगों ने पढ़ा था, लंदन में पढ़ा था, ठीक है। ये दोनों याद रखना, एमनेस्टी भी इंपॉर्टेंट है और ट्रांसपेरेंसी भी इंपॉर्टेंट है। और M N, Amnesty international जो है वो किस पर रिपोर्ट उन्होंने बनाया था, मृत्युदंड पर, याद आ रहा, कहाँ पे मृत्युदंड कितना मिला, ठीक है, ये सब यहाँ पे एमनेस्टी इंटरनेशनल देती है। चलिए यहाँ पे सीपीआई में हम लोग देख लेते हैं।
करप्शन परसेप्शन में यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, यहाँ पे किस देश में कितना भ्रष्टाचार है, यहाँ पे जल्दी से रैंकिंग देख लेते हैं। तो सबसे ईमानदार जो देश हैं वो डेनमार्क और न्यूजीलैंड है, इनको संयुक्त रूप से मिला है, ठीक है, ये पहली पोजीशन पे हैं दोनों, ठीक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे करप्ट देश जो हैं वो सोमालिया और दक्षिणी सूडान, इनको भी संयुक्त रूप से यहाँ पर रैंक मिली है और ये सबसे लास्ट है, सबसे भ्रष्ट है, इंपॉर्टेंट। बस इतना ही है इसमें और कुछ नहीं है। जल्दी से यहाँ पर टेबल पर रिवाइज कर लीजिए। सबसे ईमानदार देश जो है वो डेनमार्क न्यूजीलैंड है, दोनों की सेम रैंक है, ठीक है, क्योंकि संयुक्त रूप से मिला। सबसे भ्रष्ट देश जो है सोमालिया, दक्षिणी सूडान, ठीक है, इनकी भी सेम रैंक है, यानी ये दोनों संयुक्त रूप से सबसे भ्रष्ट हैं। लास्ट यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ते हैं, भारत का rank, very very important, double star, ठीक है। भारत सीपीआई में कितना है, भारत सीपीआई दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस सॉरी एट्टी सिक्स, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, छियासी याद रखना। हम लोग पिछले साल की अपेक्षा और भ्रष्ट हो गए हैं। 2019 में भारत की रैंकिंग 80 थी, ठीक है, और 2020 में कितनी हो गई है, 86, ठीक है, हम लोग और भ्रष्ट हो गए इस रिपोर्ट के अनुसार। आपको 2019 का भी याद रखना, ठीक है, कोर्ट कोर्ट में क्वेश्चन आएगा तो देगा वो, पक्का देगा। यहाँ पे ब्रिक्स देशों में कंडीशन देख रहे हैं, पड़ोसी देशों में, पड़ोसी देशों में देख रहे हैं चीन जो है वो हमसे ईमानदार है, बाकी हमसे सभी भ्रष्ट हैं। श्रीलंका 94, पाकिस्तान भी भ्रष्ट है, श्रीलंका भी हमसे ज़्यादा भ्रष्ट है, ने-, नेपाल भी हमसे ज़्यादा भ्रष्ट है, ठीक है, बांग्लादेश भी भ्रष्ट है, अफगानिस्तान भी भ्रष्ट है। तो ये पड़ोसी देशों की स्थिति जाने रहना, ठीक है। सिर्फ चीन की रैंकिंग अच्छी है और हम भी थोड़ी बहुत सही पोजीशन पे हैं पड़ोसियों के कंपेयर में। कितने मजे की बात है, ब्रिक्स देशों में जो, जो ब्रिक्स संस्था है, ब्रिक्स एक जो संगठन है, और इन सभी में करप्शन का लेवल, सभी कंट्री में करप्शन, करप्शन का लेवल बहुत तगड़ा है। देख रहे हैं, रूस 129, साउथ अफ्रीका 69, ब्राज़ील 94। फिर भी अगर पूछ ही ले कि ब्रिक्स में, ब्रिक्स में जो पांच देश हैं इसमें सबसे अच्छा सीपीआई इंडेक्स किसका है या फिर सबसे ईमानदार देश कौन है, तो आपको साउथ अफ्रीका लगाना है, ठीक है, South Africa, very very important point, South Africa 69 है, ठीक। तो याद रहेगा ब्रिक्स देशों में सबसे ईमानदार देश कौन है, साउथ अफ्रीका, ठीक। इनका नंबर नहीं याद रखना है, ठीक है, नंबर सिर्फ हमें भारत का याद रखना है, बाकी किसी का नंबर नहीं याद रखना है, लेकिन एक छोटी सी एनालिसिस जरूर कर लिया करो, ठीक है। चलिए देखते हैं वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक, यहाँ पे देख लेते हैं कहाँ पे कितना बाढ़ आई है, कहाँ पे तूफान आया, इसकी वजह से जो डैमेज हुआ है तो किस देश में कितना डैमेज हुआ है, यहाँ पे ये रिपोर्ट बताती है। इंडेक्स जो बनाया जाता है वो जर्मन वॉच द्वारा बनाया जाता है, ठीक है, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलिए आगे आइए, एक बेसिक सा पॉइंट है, पुराना पॉइंट, इसको भी याद रख लेना। संयुक्त राष्ट्र के जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो कौन है, कौन है, एंटोनियो गुटरेस हैं, ठीक है, ये तो पता ही होगा। सीधा रैंकिंग यहाँ पे टेबल देख लीजिए, ठीक है, वही यहाँ पे जो स्टेटमेंट में लिखा है बस टेबल की बातें लिखी होती हैं। और सबसे ज़्यादा जो प्रभावित रहा यहाँ पे कैलेमिटी से, नेचुरल कैलेमिटी से, आपदाओं से, वो मोजाम्बिक रहा, जिम्बाब्वे रहा, बहामास रहा, ठीक है। तो कम से कम तीन याद रखें तो ठीक है। और भारत में भी अच्छा खासा डैमेज होता है, ठीक है, मौसमी घटनाओं से। और सबसे ज़्यादा जो डैमेज किया था अभी 2019 में वो फानी चक्रवात ने किया था, ठीक है, साइक्लोन फानी, तो इसका नाम याद रखना, फानी चक्रवात। और जिस साइक्लोन की वजह से मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे और बहामास को यहाँ पे सबसे प्रभावित देश की सूची में डाला गया, वो आपको चक्रवात का नाम याद यहाँ पे जानना है, इडाई, ठीक है। पूछ लेगा कि इडाई अभी हाल ही में यहाँ पर 2019 में कहाँ पे आया था, तो जगह इंपॉर्टेंट है, ठीक। ऐसे पुराना है, 2019 में ये अटैक किया था। लेकिन।